हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ प्लास्टिक थैली से जुड़े हुए बहुत सारे tips and tricks, जिसे आप अपनी लाइफ में यूज़ करके स्मार्टली वर्क कर सकती हैं, बहुत सारे काम आसानी से कर सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने लिया है एक प्लास्टिक बैग, ये न्यू नहीं है, पहले इसमें कोई सामान आया था, फिर उसके बाद ये खाली किया हुआ मैंने स्टोर करके रखा हुआ था, उसी का यूज़ कर रही हूँ। मैं कोई भी प्लास्टिक का बैग फेंकती नहीं हूँ, उसको रीयूज़ कर ही लेती हूँ। तो हम लेंगे प्लास्टिक का बैग और उसको जैसे मैं कट कर रही हूँ ना, ऐसे दोनों साइड से अच्छे से हम इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद फ्रेंड्स, मेरी ट्रिक जुड़ी हुई है झाड़ू को लेके। जब भी हम झाड़ू नया लाते हैं तो कुछ दिन ही यूज़ करते हैं तो उसके बाद ये टूटने लगता है और झाड़ू आजकल बहुत ही महँगी मिलने लगी है। तो इसको हम इससे सिक्योर करेंगे, फिक्स करेंगे, ताकि इसका जो फूल है, यानी जिससे हम झाड़ू लगाते हैं, इसका फूल निकले नहीं और इसमें फिक्स रहे और हमारी झाड़ू ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक अच्छे से काम कर सके, वर्क कर सके और चल सके। तो हम क्या करेंगे, प्लास्टिक को ऐसे मैंने कट कर लिया है। आप चाहें तो दो तीन प्लास्टिक एक साथ लेके और एक बराबर कट करके ऐसे इस पर रैप कर सकती हैं और इसको इस पर ऐसे हम लपेट लेंगे। लपेटने के बाद हम किसी आ, जैसे किसी चीज़ से हम इसको लेके, जैसे सेलो सेलो टेप से लेके हम इसको सिक्योर कर सकते हैं, या फिर आप प्रेस को गर्म कर लीजिए। जैसे मैंने प्रेस को गर्म करके किया है और प्रेस को गर्म करके धीरे से हल्के हाथों से हम इस पर ऐसे चलाएंगे तो प्लास्टिक बिल्कुल इस पर चिपक जाएगी और बहुत ही अच्छे से ये इस पर फिक्स हो जाएगी और बिल्कुल भी निकलेगी नहीं। और मेरी प्रेस थोड़ी सी ज़्यादा गर्म हो गई थी, अब मैंने बस एक ही प्लास्टिक का यूज़ किया है, इसलिए थोड़ा सा ये चिपक गई है। आप हल्का प्रेस गर्म करके इस पर इस तरह से प्रेस करिएगा, देखिएगा आपकी प्लास्टिक बिल्कुल इस पर फिक्स हो जाएगी और बहुत अच्छे से ये वर्क करने लगेगी। आपकी झाड़ू महीनों तक चलेगी और बिल्कुल भी इसका फूल निकलेगा नहीं या झड़ेगा नहीं और बहुत स्मार्टली ये वर्क करेगी और बहुत दिन तक आपकी झाड़ू चलेगी। ज़्यादा जल्दी जल्दी हमको ख़रीदना नहीं पड़ेगा, है ना। बहुत ही कमाल की ट्रिक ये, इसको एक बार यूज़ करके देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल है। अगली टिप जो है मेरी, ये दवा को लेके, जब भी हम सफ़र में जाते हैं तो कोई भी दवा की बॉटल हो या फिर कोई भी बॉटल ले लीजिए जिसका अक्सर ढक्कन मिस हो जाता है या फिर ढक्कन मिस नहीं भी है, तब भी हमको इस ट्रिक का हम यूज़ कर सकते हैं। मैंने लिया है प्लास्टिक और उसमें से जो प्लास्टिक मैंने कट किया उसी में से बचा हुआ ये प्लास्टिक है, उसमें से हम थोड़ा सा हिस्सा इसमें काट लेंगे, यानी बोतल की टिप के बराबर हम टिप से थोड़ा सा बड़ा ही हिस्सा काटेंगे और काटने के बाद इसको हम गोल आकार में कट कर लेंगे। और इसको अच्छे से हम गोल आकार में कट करने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको हम बॉटल की ढक्कन पे, यानी बॉटल की ढक्कन हटाएँगे, उसके बाद उस पर हम लगा देंगे। जैसे मैं देखिए लगा रही हूँ, इस तरह से हम, मैंने डबल मोड़ के लगाया हुआ है क्योंकि प्लास्टिक बहुत ही पतली है, इसलिए डबल मोड़ के मैंने इस पर लगा रही हूँ। आप भी इस तरह से डबल करके और उसके बाद इस पर लगा के और ढक्कन ऊपर से उसकी कैप बंद कर दीजिएगा और देखिएगा ये बिल्कुल टाइट हो जाएगी। और जब भी आप कहीं सफ़र में जा रही हो या फिर आपको बैग में रख के ले जाना है इसको लॉन्ग टाइम के लिए तो आपकी आपकी दवाई इसमें से गिरेगी नहीं या फिर आप जो भी चीज़ इसमें बॉटल में भर के ले जाना चाहती हैं, वो बिल्कुल भी रास्ते में खुल के गिरेगी नहीं और ना ही रिसेगी और ना ही अगर इसको आप अलमारी में रखना चाहती हैं, दवाई खोल के यूज़ करते हैं तो बिल्कुल चींटियाँ भी नहीं लगेंगी, यानी चूटा चींटी जो भी कर लीजिए वो नहीं लगेंगे। अगली टिप मेरी फ्रेंड्स चीनी को लेके, चीनी के डब्बे को लेके, अक्सर मानसून सीज़न में ऐसा होता है कि जब भी हम चीनी स्टोर करते हैं तो भाई सबके पास तो एयर टाइट जार होता नहीं है कि सबके घरों में एयर टाइट जार हो। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके घरों में अक्सर ऐसे डब्बे होते हैं जो एयर टाइट नहीं होते हैं तो उसको फिक्स करने के लिए यानी एयर टाइट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, लेंगे प्लास्टिक का की वही थैली और उसको हम कट कर लेंगे चौकोर आकार में, जैसे मैं कट कर रही हूँ। इस तरह से चौकोर आकार में कट करने के बाद हम इसको ले लेंगे और इसको हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, बहुत ही ईज़िली ये वर्क करती है और बहुत ही अच्छे से वर्क करती है। आप एक बार ज़रूर इसको यूज़ करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और इसको चौकोर आकार कट में कट करने के बाद आप इसको डबल कर लीजिएगा और उसके बाद डबल करके और जो भी आप, जो भी बर्तन पे या ढक्कन पे या बॉटल पे या फिर डब्बे पे आप लगा रही हैं इसको, उस पर आप लगा दीजिएगा और लगाने के बाद उसका ढक्कन बंद कर दीजिएगा। देखिएगा कि बिल्कुल ही डब्बे का ढक्कन बहुत टाइट बंद होगा और उसमें बिल्कुल भी एयर नहीं जाएगी और ना ही उसमें चींटियाँ लगेंगी, ना ही सीलन जाएगी। इस ऐसे डब्बे में आप चीनी के डब्बे में ही नहीं, आप बिस्किट रख रही हैं नमकीन रख रही हैं, उसमें भी ये ट्रिक यूज़ कर सकती हैं। है ना कमाल की टिप। ये टिप मुझे बहुत ही अच्छी लगती है, आप एक बार ये यूज़ करके देखिएगा। अगली टिप देख लेते हैं फ्रेंड्स। मैंने लिया है वही प्लास्टिक वाला बैग और उस पर आप अपने हथेली रख के और किसी पेन के की मदद से आप पूरे हाथ का निशान बना लीजिएगा। और उसके बाद चाकू को गर्म करके फ्रेंड्स हम पूरी हाथ के निशान को हम अच्छे से बचाते हुए उसको हम कट कर लेंगे, चाकू को गर्म करेंगे और उसे ईज़िली हम इस तरह से घुमाते जाएँगे और बिल्कुल आपका कट के तैयार हो जाएगा। ये देखिए जैसे मैं ऐसे कट कर रही हूँ ना, चाकू को गर्म कर कर के घुमाते हुए इस तरह से ये कट के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और ये देखिए आपका बहुत ही कम खर्च में एक दस्ताना ग्लव्स बन के तैयार हो जाएगा। अक्सर ये बाज़ार से आप ख़रीदेंगी तो बहुत ही महंगे मिलते हैं। ये देखिए, बिल्कुल भी बहुत ही कम खर्च में बन के तैयार हो गया है। अक्सर हम प्लास्टिक को फेंक देते हैं, रीयू रीयूज़ नहीं करते हैं, तो आप उससे ये बना सकती हैं। अगर आपके पास कोई डाई का यूज़ करता हो तो उसमें भी ये आती हैं, तो आप उसका भी इस इस तरह यूज़ कर सकती हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, आप इसको बहुत तरीक़ों से यूज़ कर सकती हैं। मैं क्या करते कर, करती हूँ, जब भी हम सफ़र में जाते हैं तो कई लोग होते हैं तो ब्रश को ले जाना होता है, तो इस तरह से मैं रख के ले जाती हूँ। इससे क्या होता है, सबकी ब्रश अलग अलग होते हैं और जम्स ट्रांसफ़र नहीं होते हैं एक से दूसरे ब्रश में। और इस तरह आप रख के बहुत सारे ब्रश को ले जा सकती हैं और बहुत आसानी से ये इसमें पैक हो जाते हैं। और ये देखिए, इस तरह आप अपने बैग में रख के ले जाइए और बिल्कुल सेफली ये चले जाते हैं। और इस तरह आप इसका यूज़ बहुत ईज़िली कर सकती हैं, है ना। बिल्कुल कमाल कमाल की टिप फ्रेंड्स। इस तरह आप इसको यूज़ करिएगा, देखिएगा आपको बहुत ही पसंद आएंगे और आपके काम बहुत ही आसान हो जाएंगे फ्रेंड्स। बहुत ही गज़ब की टिप है, आप इसको ज़रूर यूज़ करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएंगी। अगली टिप हम मेरी ये है फ्रेंड्स, देखिए हम इस तरह की जब दवा यूज़ कर लेते हैं तो उनके रैपर होते हैं ना, तो उनको फेंक देते हैं, उसका यूज़ हम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। उसको हम कैंची तेज़ करने के लिए कर सकते हैं। अक्सर कैंची को हमको देना पड़ता है बाज़ार में उसको तेज़ करवाने के लिए, तो आप इस तरह से जो आपकी कैंची थोड़ी सी धार उसकी मोटी हो गई है तो उसको आप क्या करिएगा, ले लीजिए और इस तरह से आप रैपर को कट करते जाइएगा। तीन से चार रैपर इस तरह आप कट करिएगा और उस कट करते समय ही देखिएगा फ्रेंड्स, आपकी कैंची की धार बहुत ही तेज़ हो जाएगी और बिल्कुल आपको बाज़ार से उसको कटने यानी सॉरी उसको तेज़ नहीं करवाना पड़ेगा और बहुत ईज़िली ये वर्क करने लगेगी, है ना। ये बिल्कुल कमाल की टिप टिप पसंद आ रही हो फ्रेंड्स तो लाइक तो ज़रूर करिएगा, एक लाइक तो बनता ही है। और चैनल पे पहली बार आई हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा फ्रेंड्स। अगली टिप मेरी फ्रेंड्स ये है कि जब भी हम मसाले कूटते हैं या फिर जीरा कूटते हैं या फिर लहसुन कूटते हैं हमाम दस्ते में, तो अच्छे से कूटता नहीं है, क्योंकि इस टाइम अब बरसात का सीज़न आ गया है तो बहुत ईज़िली ये कूट के तैयार नहीं होता है। तो जब भी हम इसको क्रश करें हमाम दस्ते में लेके, तो कूटते समय एक तो आपका मसाला ठंडा होना चाहिए, ठंडा बिल्कुल कर लीजिए अगर गर्म करके कूट रही हो तो। और कूटते समय उसमें थोड़ा सा आप मिला दीजिए नमक। नमक मिलाने से बहुत ईज़िली वो पीस के तैयार हो जाएगा और आपका काम बहुत फटाक से हो जाएगा। जो काम आपका पाँच मिनट में होने।